Find the moment of inertia of a uniform ring of mass m radius r about its diameter. तो ये रिंग है मेरे पास, बीच में कुछ नहीं है, सिर्फ इसकी सरकमफ्रेंस सरकमफ्रेंस है। ये ऐसे घूम रही है, ठीक है, ऐसे गोल गोल घूम रही है ये, एक्सिस ऑफ रोटेशन ये, ओके। तो इसके अबाउट ऐसे ऐसे रिंग रोटेट कर रही है। अगर मैं आपको, अ, अपने कड़े से दिखाऊं तो आप इस कड़े को देखिए, और अगर ये कड़ा ऐसे ऐसे रोटेट कर रहा है, ये सेंटर से एक्सिस ऑफ रोटेशन बाहर आ रही है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, एम आर स्क्वायर। आर क्या है, radius है। क्लियर हो गया। अब ये तो जो एक्सिस है ये परपेंडिकुलर है, तो ये परपेंडिकुलर ऐसे बाहर आ रही है, तो मैंने ऐसे ड्रॉ कर रखा है जेड एक्सिस। लेकिन अबाउट डायमीटर, डायमीटर मतलब डायमीटर तो कोई भी हो सकती है, ये लाइन भी डायमीटर है, ये लाइन भी डायमीटर है। क्वेश्चन में, क्वेश्चन का कहने का मतलब है कि जो एक्सिस है वो इसके प्लेन में मौजूद हो, इसके प्लेन में। इसका प्लेन क्या है, ये पेपर ही इसका प्लेन है। तो ये जो लाइन जा रही है ये इसके प्लेन से जा रही है, इसके प्लेन से पास हो रही है। वापस से देखें, अगर मैं इस कड़े से एग्जाम्पल लूँ तो ये जो लाइन है ये, ये सब डायमीटर होंगी। तो अगर मैं इसको इस एक्सिस के अबाउट घुमाऊँ तो कैसे घुमाऊँगा, ऐसे घुमाऊँगा, ये ऐसे। अगर मैं इसको ऐसे घुमाऊँ तो ये भी एक्सिस के अबाउट घुमा रहा हूँ, ठीक है। तो चाहे मैं इसको ऐसे यहाँ से पकड़ के घुमा लूँ या यहाँ से पकड़ के घुमा लूँ, हर डायरेक्शन में जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया रहेगा वो सेम रहेगा। अगर ऐसे ऐसे घूमेगा तो ये इस एक्सिस के अबाउट घूम रहा है ऐसे, ठीक है ना। तो इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऐसे होता है एम आर स्क्वायर। और ऐसे घुमाऊं या ऐसे घुमाऊं या ऐसे घुमा लूं, डायमीटर के अबाउट घुमा रहा हूं, ठीक है। तो किसी भी डायमीटर के अबाउट घुमाऊंगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थ्योरम का यूज करूंगा, I Z is equals to I X plus I Y, ठीक है। तो ये परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम है। तीन एक्सिस एक पॉइंट से पास हो रही हैं और तीनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं, ठीक है। ये, ये और ये तीनों एक्सिस एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। एक बात आपने ध्यान रखनी है, ये वाली एक्सिस और ये वाली एक्सिस जो है ये इसके प्लेन में मौजूद हैं, ठीक है। तो इन दोनों एक्सिस के about moment of inertia same रहेगा, I moment of inertia about X and moment of inertia about Y, ये दोनों एक्सिस के about moment of inertia same रहेगा, ये याद रखना है, ठीक है। तो इसको मैं X I X plus I Y लिखने की जगह टू आई एक्स भी लिख सकता हूँ, क्योंकि I X equals to I Y है, और I Z की वैल्यू है एम आर स्क्वायर। टू नीचे चला जाएगा, आई एक्स आ गया हाफ एम आर स्क्वायर और आई वाई भी हो जाएगा हाफ एम आर स्क्वायर। एक बात और अब ध्यान रखो, अब आप इसकी जगह डिस्क हो जाए या कोई और शेप हो जाए, तो जो प्लेन में मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो होता है half of moment of inertia इस प्लेन के परपेंडिकुलर एक्सिस से।
ठीक है? तो इस जो प्लेन है इसका, ये प्लेन है, इसके परपेंडिकुलर जो एक्सिस है उसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो है एम आर स्क्वायर, और जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा इसके प्लेन में, यानी कि इस एक्सिस और इस एक्सिस के अबाउट, वो इसका डायरेक्ट हाफ हो जाएगा। तो एग्जाम में मैं ये स्टेप तो नहीं करने बैठूँगा ना, तो मेरे को डायरेक्ट रिजल्ट भी निकालने आने चाहिए। तो ऐसे आप डायरेक्ट रिजल्ट निकाल सकते हो। Thank you so much.